दोस्तों, बॉलीवुड में एंट्री करते समय हर एक्टर सुपरस्टार बनने का सपना लेकर आता है। कुछ का ये सपना सच भी हो जाता है, लेकिन कुछ एक्टर ताउम्र सुपरस्टार बनने का सपना ही देखते रह जाते हैं। उन्नीस सौ बयासी में आई एक ब्लॉकबस्टर फिल्म में पद्मिनी कोल्हापुरी के ऑन स्क्रीन पति बने इस एक्टर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। महज एक रोल को रिजेक्ट करने के बाद ये साइड हीरो बनकर रह गए थे। चितचोर, प्रेम रोग और देवदास जैसी कई फिल्मों में अपने दमदार अभिनय के लिए पहचाने जाने वाले अभिनेता vijendra ghatge ने अपने करियर में एक ऐसी गलती की थी जिसके बाद उन पर साइड हीरो का ठप्पा लग गया था। इंदौर के शाही खानदान में जन्मे vijendra ghatge ने बॉलीवुड की करीब 124 फिल्मों में कई दमदार किरदारों में नजर आ चुके हैं। बॉलीवुड के तकरीबन हर बड़े सुपरस्टार के साथ उन्होंने काम किया। फिल्मों में उनके किरदार भी कहानी के इर्द गिर्द ही बुने जाते थे। बावजूद इसके वो कभी सुपरस्टार नहीं बन पाए। इंदौर के शाही घराने से ताल्लुक रखने वाले vijendra ghatge के पिता फतेह सिंह राउत दत्ताजी राजे घाटगे मराठा साम्राज्य के जागीरदार थे। वे कागल का जिम्मा संभालते थे। vijendra ghatge का परिवार कागल राजघराने के नाम से भी जाना जाता है। vijendra ghatge शान शौकत और नवाबों वाले रोब के बीच पले बड़े। मैनेजमेंट की पढ़ाई के बाद उनका झुकाव बचपन से ही एक्टिंग की ओर रहा। फिल्मों में कदम रखते ही उन्होंने कई हिट फिल्मों में काम किया और अपने अभिनय का लोहा मनवाया। कभी vijendra ghatge लाला वृषभान बनकर मशहूर हुए तो कभी पद्मिनी कोल्हापुरी और ऐश्वर्या राय के ऑन स्क्रीन पति का किरदार निभाकर उन्होंने खूब वाहवाही लूटी। यूं तो अपने करियर में vijendra ghatge ने कई हिट फिल्मों में काम किया, लेकिन साल उन्नीस सौ बयासी में फिल्म प्रेम रोग उनके करियर की बड़ी हिट साबित हुई थी। इस फिल्म में उन्होंने पद्मिनी कोल्हापुरी के पति का किरदार निभाया था। इस फिल्म ने भारतीय बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कलेक्शन किया था। ये उन्नीस सौ बयासी की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म में vijendra ghatge के किरदार को भी काफी पसंद किया गया था। vijendra ghatge ने फिल्मों के अलावा टीवी पर भी काम किया था। अपने एक इंटरव्यू में मुकेश खन्ना ने खुद इस बात का खुलासा किया था कि पहले महाभारत में भीष्म पितामह के किरदार के लिए vijendra ghatge को कास्ट किया गया था, लेकिन उन्होंने ये किरदार सिर्फ इसीलिए नहीं किया क्योंकि वो शायद सफेद दाढ़ी और मूछ लगाने से कतरा रहे थे। बाद में ये किरदार मुकेश खन्ना को मिला था, जिन्होंने इस किरदार को अमर बना दिया था। आपको बता दें कि साल 2002 में आई संजय लीला भंसाली की फिल्म देवदास में भी vijendra ghatge ने अहम रोल निभाया था। इस फिल्म में वो ऐश्वर्या राय के ऑन स्क्रीन पति की भूमिका में नजर आए थे। सालों बाद इस फिल्म में भी वो साइड रोल में ही नजर आए थे।